काफ़ी बड़ी पॉकेट है जिसमें कि आपको कुछ इस तरीके से पासवर्ड डालकर ये स्कूटर ओपन करना पड़ेगा। ऐसा स्क्वायर टाइप का boot space आपको किसी भी electric scooter में देखने को नहीं मिला और ये स्कूटर रीस्टार्ट हो जाएगा। तो ये है दोस्तों Ola S one X plus electric scooter जो कि इस टाइम पर आपको सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ में देखने को मिल रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसके लुक और डिजाइन की बात कर लेते हैं। ये स्कूटर भी ओला के और सभी स्कूटर जैसा ही है, बस इस बार कंपनी ने इसके हैंडल बार को चेंज कर दिया है। बाकी इसमें आपको काफ़ी सारे कलर ऑप्शन भी देखने को मिलेंगे जो कि अगेन डुअल टोन कलर में ही आते हैं। फ्रंट पे dual suspension with tubeless tyre इसमें दिए गए हैं, एलईडी लाइट इसमें मिल जाती है, सामने की ओर दो पॉकेट मिलती हैं जो कि काफ़ी बड़ी पॉकेट हैं। Ola S one pro and Ola S one air दोनों स्कूटर से इसमें पॉकेट साइज आपको बड़ा देखने को मिलेगा क्योंकि इसमें आपको स्पीकर नहीं मिलता और डुअल टोन कलर का कॉम्बिनेशन आपको पूरे स्कूटर में ही देखने को मिलेगा। बैक टायर में आपको इसकी हब माउंट मोटर देखने को मिलेगी और बैक साइड में ही डुअल सस्पेंशन भी आपको देखने को मिलते हैं। ग्रैब हैंडल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और यहाँ से इस स्कूटर को चार्ज भी किया जा सकता है। बाकी फिट एंड फिनिश की बात करें तो कहीं से भी आपको पैनल गैप वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। इनकी साइड के जो पैनल हैं किसी किसी स्कूटर में थोड़े से आउट होंगे, बट ये कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, इनको ईजिली एडजस्ट भी किया जा सकता है। वहीं हैंडल बार की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने इसमें कॉस्ट कटिंग की है जो कि देखने में ठीक ठाक लग रहा है। राइट साइड वाले रेड बटन को अगर आप सिंगल टाइम प्रेस करेंगे तो ये स्कूटर स्टार्ट हो जाता है, जिसमें कि आपको कुछ इस तरीके से पासवर्ड डालकर ये स्कूटर ओपन करना पड़ेगा, जो कि थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है। बाकी अभी तो इसमें जीरो जीरो ही पासवर्ड सेट किया हुआ है, वहीं इसमें मोबाइल एप्लीकेशन से आप इसका पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं और इसको मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए आप अनलॉक भी कर सकते हैं। नाउ अब आ जाते हैं इसके display पर, जो कि 5 इंच के डिजिटल display है। इसमें आपको speedometer, odometer, trip meter, side stand sensor, battery percentage और कितने किलोमीटर ये स्कूटर चल सकता है वो भी इसमें शो होता रहता है। वहीं इस स्कूटर को राइड मोड में लाने के लिए इसके ब्रेक को होल्ड करके सिंगल टाइम आपको ये रेड कलर का बटन प्रेस करना पड़ेगा और ये स्कूटर राइड मोड में आ जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये स्कूटर 81% चार्जिंग में 82 किलोमीटर की रेंज शो कर रहा है नॉर्मल मोड में। वहीं स्पोर्ट मोड में 72 किलोमीटर और इको मोड में ये स्कूटर 102 किलोमीटर की रेंज निकाल कर दे देगा। तो फुल चार्ज में आप मानकर चलो कि ये स्कूटर 100 किलोमीटर से ज़्यादा की ही रेंज आपको ईजिली निकाल कर दे देगा, जो कि सच में सिटी के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी रेंज है। नाउ अब इसके बूट ओपनिंग की बात करें तो इसके रिवर्स बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखने पर इसका बूट ओपन हो जाता है, जो कि 34 लीटर का boot space है और ऐसा स्क्वायर टाइप का boot space आपको किसी भी electric scooter में देखने को नहीं मिलता। वहीं इसके साथ में आपको ये 500 वॉट का होम चार्जर भी मिलेगा, जिसको आप इसके अंदर लगाकर ईजिली घर में भी चार्ज कर सकते हैं और display पर इसकी आपको बड़ा बड़ा परसेंटेज शो होता रहेगा कि ये कितने परसेंट चार्ज हुआ है। वहीं ये स्कूटर फुल चार्ज होने में कम से कम 7.4 आवर का टाइम लेने वाला है। इसके अलावा इस स्कूटर में और भी काफ़ी सारे feature आपको मिलेंगे, जिसके लिए आपको ola electric की मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी और फिर ब्लूटूथ के जरिए आप इसको अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, वैसे तो आपको इस स्कूटर में जीरो जीरो पासवर्ड डालकर ही मिलेगा, बट अगर आपको वो पासवर्ड चेंज करना है या रीसेट करना है तो उसके लिए आपको मोबाइल ऐप की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी में जाना पड़ेगा और वहाँ से अपना मोबाइल नंबर डालकर, जिसके बाद में आपके पास एक ओटीपी आएगा, वो डालने के बाद में आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट, इस स्कूटर में भी आपको रीजन ब्रेकिंग देखने को मिलता है, जिसको आप इसकी मोबाइल एप्लीकेशन से ऑन ऑफ कर सकते हैं। सेम कॉलिंग नोटिफिकेशन और वेकेशन मोड भी यहाँ से सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट, ओला के स्कूटर में वीक में एक बार जरूर से रीस्टार्ट करना पड़ता है, जिसके लिए आपको इस स्कूटर का ऑन ऑफ बटन और रिवर्स बटन दोनों को लॉन्ग प्रेस करके रखना पड़ेगा और ये स्कूटर रीस्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, इस स्कूटर में आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी मिलती है, जिसके लिए आपको मोबाइल एप्लीकेशन में डेस्टिनेशन को सेट करना है और फिर आपके स्कूटर पर display पर ये टर्न बाय टर्न शो करता रहेगा। इसके अलावा ये स्कूटर फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, तो ओला के सभी फास्ट चार्जर का उपयोग आप इस स्कूटर पर कर सकते हैं। तो ओवरऑल इस स्कूटर में भी आपको काफ़ी सारे feature मिल जाते हैं, जो कि अगेन इस बजट में और किसी स्कूटर में देखने को नहीं मिलते। बाकी इस स्कूटर की टेस्ट राइड review बहुत ही जल्दी आने वाला है, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप लोगों तक पहुंच जाए। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.